हालो और वेल्कम बैक टो इस्टेडी टाइम उल्ली इस्टेडी टाइम उल्ली मापका स्वागत है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं इंसाइट आइस की जो पीटी तो साल भार का हम करेंट देखने वाले हैं पॉलिटी को यहां पर देखेंगे माई 2019 से लेकर फरवरी 2020 तके सभी पॉलिटी से लिटेड जो करेंट अफियस हो गए हैं उसको हम डिटेल में डिसकस करने वाले हैं इंसाइट दार में निकाली आथी ठीक है तो आप चाहें तो सा के अंदर हम बात करेंगे यहां पर देखी टेबलों कंटेंट के कंस्टिविशनल नॉन कंस्टिविशनल स्टेटरी रेगुलेरिटी और जो वी जो वी इस कौनसे जुडिशल बोडी होती है तो बोडी से लिटेज हैं यहां पर टोटल फिफ्टीन बोडी दी गई हैं तो अच्छे से लेड़ आता है किसके कहां चीज़ेंगे तो पहला रेगा थिर्सक्राग कि पर लेक्ष्टेफ करेंगे जो भी चीज़ेंगे सभी को डिटेल में डिसक्स करेंगे बैसे हमारा है विजडान आएए क्र पीपी पर चौन लेक्ट्टर नहीं देखे तो प्लेली ल यहां पर बहुत सारे जो आर्टिकल लगभा है उसको हम देखेंगे दैन फानली फिर हम सेंटर इस्टेड रिलिशन को देखेंगे तो वह सारी चीजे हो गए लेक्टरल यहां पर एक तरीके से अंदर आपको बहुत सारी चीजे जो हो गई यहां पर इस जाब बहुत जाती है आपकी एक प्रस्पेक्टिव से तो साल बर के इंदर जो भी कर इंटरफेस रहा है अगर अगर अपने यह दो स्रीज को फॉलो कल दी तो कोई भी इंटरफेस आप से छूटके नहीं जाने वाल और जस्ट आपने से सुन भी लिया मैं कहता हूं अगर एक वार आपने सुन भी लिया तो आपके दिमाग में सारी चीजे बैठ याएंगी वह जो है जाने वाली नहीं है कहीं पर भी कोई भी कुश्चन आएगा किसी प्रकर कुश्चन को आप डील कर सकते हैं इस सारी चीज को हम डिटेल में डिसकस करेंगे तो पहला यहां पर जो बॉडी हाई हमारे रेकमेंडेशन ऑफ फिफ्टिन फानेस कमीशन तो यहां पर बताया गया है फिफ्टिन फानेस कमीशन का रेकमेंडेशन ठीक है तो अब क्या क्या रेकमेंडेशन दिया है फानेस कमीशन ने वह स है इसको हेड कौन कर रहे हैं एंके सिंग जो है 15 फाइनेंस कमिशन को हैड कर रहे हैं तो यह चाहिए आपको यहाँ पर याद रखनी है ठीक है तो आप यहाँ यहाँ रखेगा ठीक है नेक्स्ट आगे चलते हैं तो ज़रा कि हम कर रहे हैं थे यहां पर 15 finance कमिशन की बारे में तो देखिए यहां würd कर रहा है यहां फेंद कर हो अगर میں में इंपॉर्टन बात कर लेता हुए इसके अंदर क्या recommendation आई है तो यहां पे जो पहले जो होता था 42% share जो है हम state को देते थे ठीक है tax का जो tax distribution होता है वो कौन करता है finance commission ही करता है ठीक है वही recommendation देता है तो 15th finance commission ने क्या किया है जो पहले 14th finance commission ने 42% tax review नहीं था तो 42 से कितना कर दिया है 41% कर दिया है तो यह information आपकी exam perspective से पहुंचा तो important है यह आपको यहां पर याद रखना है ठीक है आगे चलते हम और बहुत सारी चीज़ें दिखिए इसमें निकल के आएंगी कि किस तरीके से finance commission ने कंसिडर किया है 2011 के population को decide करने के लिए किस तरीके से आपका जो होगा Texas का share जाएगा तो उसको decide करने के लिए क्या किया है 2011 के population को कंसिडर किया है forest cover tax area of the state यह सारी चीज़े जो है cover की गई है ठीक तो में लिए आपको यह रखते हैं किस तरीके से 42% से 41% हमने कम किया है तो question में आ सकता है कि अभी कम हुआ ज्यादा हुआ कित्ते परसेंट हुआ कित्ते परसेंट चल रहे तो आपसे पूचा आ सकता है तो वो चीज़ आपको यहां पर याद हो चाहिए next article के और बढ़ते हैं हम और नेक्स आर्टिकल हमारा कमिशन ओफ इंडिया है किस आर्टिकल के अंदर मेंशन है आर्टिकल नंबर 280 ऑफ दौस्टिट्यूशन तो 280 के अंदर हमारा क्या मेंशन है ठीक है तो वो क्या करता है क्या करता है अभी हमने देखा कि टेक्स का अलग-अलग से ग्रांट सिन इंड्स कितना होता है यह सारी चीज़ जो होगा है फाइनश कमिशन ही दिखता है तो यह चीज़ आपको यहां पर याद रखनी है अब देखिए अगर मैं बात करता हूं कि फाइनश कमिशन को अपॉंट कोन करते हैं फूपॉंट आपॉंट क आपको यहां पर याद रखना है ठीक है यहां पर जो चेयर फाइनेस कमिशन सली अलोवें चेयर में जो होते हैं हमें कमीशन जो होता है सलेक्टर फॉंद एमोंग परस्तन हुआब एक्सपीरियंस जिसको इस तरीकी से पब्लीक एक्सपीरियंस हो जो क्वालिफाइड हो जैज बनने के हाई कोट्स के अंदर ठीक है जिसे स्पेशल नॉलिज हो फाइनेस की और गर्रमेंट के एकाउंट्स पर गिराखी फाइनेस मेंटर से अडिमेशिएशन जिसे नॉलिज होता है उसे यहाँ पर लिया जाता है वैनेस कमिशन के अंदर ठीक है तो यह सारी चाहिए आपको यहाँ पर याद रखने है ठीक है अब थोड़ा साम बैग्राउंड में चलते हैं बैग्राउंड में देखते हैं कि पहली बार फाइनेस कमिशन कब 6 अपरेल 1952 के अंदर तो यह इंफॉर्मिशन आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है 6 अपरेल 1952 को यह एपॉइंट पर थे चेयर्मेंस कौन थे यहाँ पर केसी निगौई जी जो थे चेयर्मेंन थे तो इनके नाम और यह डेट आपको याद रखनी पहला फा सारी चीज़ें हम अभी डिस्कस करने वाले हैं ठीक है अब देखिए Autonomous District Council के अगर मैं बात करता हूं सिंपल से चीज़ है तो Autonomous District Council के अंदर आप ऐसा समझ लीजिए कि वह डिस्टिक आते हैं जिसके अंदर Autonomous रहता है ठीक है Autonomous रहता मतलब वह अपनी जो अथियोर्टी है खुदी वहां पर लेजिलेटिव वर्ग करते हैं खुदी एक्जिटिव वर्ग करते हैं कुछ ऐसे हमर यहां डिस्टिक हैं उन्हें जो कहते हैं उसके खिलाब उसके लिए एक कॉंसी बना जाता है आगर मैं बात करत हो जाता है आपको यहां पर याद रखना है ठीक है इनकी पस वीरियस पावर होते हैं यहां पर गवर्णर जो होता है यहां पर मोडिफाइब करता है बांड़ बगरा को उसको मेली जो है यह किस इस दिवल के अंदर आता है जिसे विजन के लेक्ट्टर में यह सारी इसके निदर इंक्लूड कर सकता है और नाया उट्वर्णर जिस्टिक जो है बना सकता है तिक इस तरीके से उसका इरिया ऌफ एनी ओर इन्ध ऐिस्टिक और सकता है judge कर सकता है तो यह सारी जो पावर्णर के पास होती है यहां पे जो हो गई आप एक चीज यह पुछा जा सकता है कि अलग से जो पावर है क्या जो इस तरह के से जो स्टेट मेंशन है जो एडिया मेंशन है ठीक है तो जो हमने चार स्टेट पर उन उनके गवर्णर के पास ऐसी कौन सी अलग सी पावर है तो यह आपको यहाँ पर याद रखना है ठीक है चलिए आगे चलते हैं और रिजिनल कॉंसिल बगर यह सारी चाहिए देए अब देखिए आप पर कुछ फैक्शल इंफॉर्मेशन आप देख लिए जिब 125th Constitutional Amendment Bill के ठाइत रिलेट करता है इंक्रीज दफानेशन इंग्जिटिव पावर और 10 ओट्वनुमस इंग्रीड आता है यह क्या करता है इंक्रीज कर रहा है यहाँ पर फानेशन इंग्जिग्वटिव पावर इन 10 अब यह 10 कौन कोंसे यह डिरेक्ली उन डिरेकली आपसे कु ठीक है भूतिया चैमल चकमा गारो हल्मा जमातिया खाशिया कूकी लचा लूची देखिए ऐसा नहीं कि आप लिगों रटते विठी लेकिन एक बार आप रीट कर लीजेगा मोर्जन सुफिजन्ट हो जाता है ठीक है नेक्स बाड़ी के तरफ हम मूव करते हैं और हमारी नेक्स बोड़ी यहां पर निकल के आई यह वह चीफ दिगलें विजिलेंस कमिशनर ठीक है काफी आदा आपने नियूज में देखा होगा इस बोड़ी के आरे में बहुत यहाद इंपॉर्टन बोड़ी है चलि बताए कि कैसी बोड़ी है क्या यह विजिलेंस कमिशन जो है एक चीफ जो जैसे एक सेंटर विजिलेंस कमिशन होता है उसके जो चीफ होते हैं से हम कमिशन कहते हैं ठीक है तो यहां पर आपको यह चीफ रहतना है कि यह जो बोड़ी है अगर में विजिलेंस इंस्टिउशन की बात करता हूं इसे एक्जिटिव रिजॉलीशन के थ्रूर लाया गया था ठीक है तो यह चीज़ आपको यहां पर याद रखने है इसको किसके से आये तो आप साइन में इसको संथानम कमिटी जो है लिख सकते हैं ठीक है इसके अंदर लिख लिए 1964 के नदर ठीक है तो यह काफी आदर इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एक्जाम प्रस्पेक्टिव से ठीक है अब इसको स्टेटरी स्टेटस कब दिया गया है यह ची कमिशन तो यह इनफॉर्मेशन आपको यहां पर यहां रखने है इसको जो पॉइंट किए जाते है इनको पॉइंट किए जाते है प्रैम मिनिस्टर होते हैं यह काफी आदा इंप्ऌर्टेंट है पूछा जा सकता है कि जो इस तरी के पिछली बार इसकाफी कोशन पूछे कोई कपाईट करने के लिए जो कमिटी बनती है मतलब रिकमेंडेशन देने के की लिए उस कमिटी के अंदर कौन रहिए प्राइम प्राएम फिँनिन भीन फॉप सावा सब्लों आधेगे लिए पहला यहां तक था लेकिन अभी जो रिसेंट्र समय गया है कि यहां फिर त्सी त टोटल नंबर ऑफ सीट जो होनी चाहिए कोरम के बराबर तो अगर वो नहीं है तो फिर कैसे रिसाइड करेंगा फिर तो इनका अपटमेंट है नहीं हो पाएगा तो यह आपको यहाद रखनी है ठीक है इनका टाम काफी हादा है इंपोर्टर हो जाता है क्योंकि क्या होता है कि हम दोग देखते हैं कि चार साल क्या होता है अकसर जो बॉड़े रहती है तो यहाद रखना है ठीक है और रिमॉफ किया जाएगा अगर यह मिस्पीएब करते हैं रिमॉफ किया जाता है अगर यह कोई मिस्पीएबियर नित्या पर सिटी आपता पर दिया ठीक है ठीक है अगर हम बात करते हैं तो टूंटी सेकेंड जो लाग कमिशन है हमारे हाँ जो है क्रेट करने के लिए क्या में एप्रूबल दे दिया है तो यह चीज आपको आपको जो तुक्र तीन साल के लिए झाल है कंपूजीशन के निदर कौन होते हैं एक चेयर हैं यहां पे चार यहां यहां पर यहां पर इसके पांच से ज्यादा नहीं हो सकते हैं तो पर्मनेंट की मेंबर की बात कर रहा हूं ठीक है रिटायर सुप्रीम कोड जज और चीज्जिस ऑफ हाई कोड विल हैड दा कमिशन जो हैड होते हैं जो परसन होते हैं रहें हो रिटायर यह फिर पित जिस जेशल्डिश अफ इंडिया रिटायर हो तो उन्हें बनाया जा स सब्सक्राइब करना उसके उपर सुमोटो एक्षन देना इस तरह किसे कोई चलता है तो रिफॉर्म करना इंदर क्या क्या चीज़ है नहीं लेकर आ तकते हैं तो यहां पर यहां पर यहां रखना है अगर मैं बात करता हूं यहां पर कि फर्स्ट लाव कमीशन की देखिए पर यहां पर याद रखनी है ठीक है नेग्ज़ हमारा है सेंटर कंजूमर प्रोटेक्शन अथरिटी देखिए यह नॉर्मल सांटीकल है एक बार आप इसे नेजर माल लीजिए ठीक है तो इसके अंदर देखिए सबसे पहले इंपोर्टेंट बात कि यह किस चीज़ के तो यहां पर यहां पर यह आया है कंजूमर प्रोटेक्शन एक 2019 के तहतों यह आपको यहां पर रखना है ठीक है इसके अंदर क्या होगा जो कंजूमर के राइट्स होंगे उसको प्रोटर करने की बात की जा रही है तो सेंटरल में एक ऐसे बौडर रहेगी जो इस तरीके स इसके पास पावर के इस सब्सक्राइब कर सकता है और अगर रिफंड देने की यहां पर बात आती है तो यह इसके पास पावर होती की और पास करते कि आपको रिफंड देना होगा या पर्चेसिंग बावाइब सब्सक्राइब करता है तो यहां पर देखने को मिल सकता है अगर कमिटेट दस सी मैनिफेक्चर अगर बार पर वह एक बार से दो बर यहां पर हो रहा है तो तो इसके कफी अच्छी है जो यहां पर पॉइंट यहां सब्सक्राइब रहेंगे एक चीफ कमिशन को मिल रहें और दो अलग से और कमेश्चे थो यहां पर 비्ली स्थीं पॉनेगा to तो यहां पावर आपके पास आजाएगी कि आप कोई भी सरी किसे जो कम्प्लेंड है मैं उसमें जाके इन्वेस्टिकेर करते हैं जो फॉर्स वहां पर आपको भी चीज पावर आजाती है इस तरीके से हमने क्या करते हैं हमारे कंट्री को सब्सक्राइब कर दिया है इस तरीके से हमने क्या कर दिया है सबसे पहली बाद जो इस्टाइबलिस्मेंट वहाथ है यह जोनल काउंसल पूछन जाएगा कैसी बोड़ी है तो आपको बताना स्ट्रेशरी बोड़ी है ठीक है यह कब इस्टाइबलिस हुई थी स्टेट रियो और्गनाजेशन एक 1956 के तहत यह इस्टाइबलिस हुई थी है तो आप आजाते हैं तो वह आप यहाँ रखीगा थी इस्टाइब टरीके से आप आजाते हैं तो आजाते हैं तो वह आप यह देखेगा तो आप देख सकते हैं कश्मीर पंजाब राधर्स्तान दिली यूटी ठीक है उत्रा खंड हो गया हमारा ठीक है और उत्रप्रदेश मद्रप्रदेश्या इस्टर जोनल कॉंसी के अंदर कौन-कौन से यूटी बगएर आ जाती है तो यह हमारे पास टूटल कितने जोनल कॉंसील के पांच होगी यह पांच तो कब बनी थी इस्टेट रियॉर्गनाजिशन एक्ट नाइंटी फिफ्टेशिक्स के अंदर बनी ठीक है यहां तक क्लियर हो गया आगे चलते हैं जो नौर्थ इस्टे पहले नौर्थ इस्टेट के अंदर बनाए तो यहां पर यहां पर यहां पर याद रखना है अब कंपोजीशन देख लेते हैं यह पूछा बहुत पूछा भी जा सकता ठीक है इस तरीके से जो भी वोड़ी हो तुछ के कंपोजिशन काफी जाता है और मैंने आपसे कई बा ळिसली कडिए में होते हैं याज प्राइम मिंस्टर होते हैं वह हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट हो जाती है तो यह आपको यहां पर याद रखना ठीक है तो यह हमने देख लिया इसके चेरमन कुर होते है है हमने देख लिया यूनियन और मिनिस्टा ठीक है अब वाइस यर्मन को होते हैं सियम लेकिन सोची एक जोनल काउंसिल करेंदा तो बहुत सारे सियम होते हैं बहुत सारे सियम आएंगी तो रोटेशन बेसिस में यहां पर होता है ठीक है सब्सक्राइब यह बन गाए फिर यह ब मिनिस्टर इसमें नॉमिनेट किये जाएगा गवर्णर के द्वारा ठीक है एडवाइजर बन परसन नॉमिटर बाद अप्लानिंग कमीशन ठीक है अभी जो हमारा नीती आयोग हो चुका ठीक है तो यह सारे चीज़ें इसके अंदर रहेंगे तो यहां पर याद रखना है करने के लिए अगर समाज में आती है तो यह इंफॉर्मिशन क्या है एक्जाम प्रस्पेक्ट्री से अपके लिए इंपॉर्टेंट है अब जिसके हमने देख लिए कि नेशनल इंटेगरेशन के लिए काफी अच्छा काम करता है ठीक है और जो भी रिजनलिजम हो गया प्रमोट करने एक लिए उस चीज को आगे बढ़ाने के लिए कि हमारे डपलब्मेंट और हम सारी चीजह को बना के रखें इसलिए लिए लिक्ता अब यह जवा है सबसे पहले हम इस्टैबलिस्मेंट के बात करते हैं इसका था इसका हुआ है तो यह बहुत यहाद इंपॉ बैलेंस यहां पर यहां पर याद रखना है ठीक है जब बात होती है तो आप यहां पर लेटादी है यहां पर यूँनियनमैस यहां नीविषी काफ चीफ रहता हम करते हैं कि जुशीफ ईन्फरमेशन कमीशन की बात करते हैं कि जो चीफ information commission काफ़ जादा news में है तो यहां पर आप देख लीजे क्या क्या चीज़े निकल के आती है तो यहां पर बात हो रही है state chief information commission की तो देखने हम कभी वी इस तरीके जो वाड़ी होती तो वहां पर remove करता है यहां पर याद रखना है कौन रिमूव कर रहा है गवर्नर ठीक है तो अनली गवर्नर के और पर जब इस तरीके होता है यहां पर सेंटर की बात हो रही है इसलिए स्टेट की बात के लिए ध्यान से आपको समझना ठीक है स्टेट चीफ इंफॉर्मिशन कमिशन को रिमूव करते हैं कौन रिमूव करते हैं गवर्नर रिमूव करते हैं और ग्राउंड प्रूफ जो भी इनकैपसिटी या जब भी पाया जाता है तो अक्सर यह तर्म देखन कर रहे हैं ठीक है कि इस तरीकिस से फैनिशल में कुई कर्द देखने को लागे जब इस तरीकिसे देखने को मिलेगा तो वहां पे इन्हें रिमूव किया जा सकता है ठीक है नेक्स्स वहां हमारी इंप्टेंट आप लोगने काफी इसका सुना होगा चुझे सेंट्र पहली बॉडी है तो इंवेस्टिगेट करती कर्प्षिन के मैटर को ठीक है तो इसको आई तो यहां पर इसको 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 सटप किया गया था तो यह इसको सटप किया था इस्पेशल पुलिस इस्टैबलिसमेंट के था ठीक है 1941 के अंदर इंडिपेंडेंस की छह साल पहले सूचिए इंडिपेंडेंस के पहले ही हमने यहां पर ब्रिटिस के टाइम पर भी यह वह हो गया था जब वर्डवास सेकंड आने वाला था इस टाइम पर इसके अंदर इस आरी देखने को मिली थी ठीक है और इसके बाद जो गया फिर इड़ोट अधार हो डिपार्टमेंट पे लेकर इसके मैंटर को अब यह इंवेस्टिगेट करती है करप्शन से लिटर मेंटर को सेंटर और स्टेट के जो भी करप्शन से मैंटर होते हैं तो किस आइक करती है तो यह आपको यहाँ पर रपकती है तो यह बहुत करती है प्लेड के मेंटर को वाद करते हैं एक तरह काई केंड़॥ा जो कि यह आपको बताना है यह किस आर्टिकल के अंदर मेंशन है तो हमारे जो आपको यहाँ रखना है किस आर्टिकल के अंदर मेंशन है अब की बात कर रहा हूं मैं ठीक है अब मैं बात करता हूं 323B एक अंदर क्या है एक्सक्रा इंफॉर्मिशन आपको दे रहा हूं ठीक है जो ऑदर टाइप के ट्रिबूनल होते हैं इससे अलग हाटा की तो वह सब्सक्राइब यहां पर याद रखनी है ठीक है के ट्रिबूनल क्या है एक कॉंसी जुडिशल बोड़ी है ठीक है जैसे कि आपने देखा होगा सेंटर अधिर अप्लोइमेंट कर देए तो अलग अलग यहां पर सटप किया जाते हैं तो यह आपको यहां पर याद रखना ठीक है और देखे जिसको इक पाया था 42nd Amendment Act 1976 के तहर जो है यह आर्टिकल यह इसको इंट्रिड्यूस किया गया है तो यह चीज आपको याद रखना है तो यह चीज को लाने के लिए क्या किया जाता है सब्सक्राइब करता है तो हमने आप एक्ट बनाया है एक्ट इसके तहथ यह वाटिक फर्क करती है ठीक है यहां तक आपसे आपको चीज़े समझ में आ गई होंगी और फोई भी कोशन आ जाए तो आप यहां पर डील करेंगे ठीक है अगर मैं कमपोजिशन की बात करो तो यह यह चोड़ी चोड़ी आप देख सकते हैं अब बात करते हैं अब बात किया था अब यह सब क्या यह जो फॉरेंट ट्रिपूर्टन नहीं है फिर भी पर हम लेता है फट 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 चेंज प्रबूज अब्च प्रबूज को में स्टेट को कुछ पावर्स दी गई हैं इसके होड़ाइन और उंडिया के अंदर नहीं रह रहा है और यह तो इसको फॉरेंट तरिबून ओडर 1964 के देहता है तो यह चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है प्रेक्टिस देखते हैं तो इसके बास आपके पावर रहती है अब दो कि तरीके से वर्ड करता है तो एक तरीके जुटी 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 इंफॉर्मिशन एतना कुछ खास नहीं तो एक बार चाहे तो एक बार रीट कर सकते हैं पर नहीं जो भी चीज इंप्रटिन मैं आपको बताता ही चलता ठीक है अब हम बात करें कॉंप्रिशन कमिशन ऑफ इंडिया काफिया इंपॉटेंट पोड़ी तो के तहट यह एक चीज आपको यहां पर यार रखने इसकी कुछ आपको देख लेते हैं है function कैसे कैसे हैं जैसे eliminate practice having the adverse effect on competition जो adverse effect देखने को मिलता है ठीक competition के अंदर promote यहाँ पर sustainable competition देखने को मिलता है कि consumer का जिसे for example अधिक competition से यहाँ पर समझ लाओगे किस ताइब की competition की बात हो रही है कि जहां पर भी trade बगेरा हो रहा है ठीक ट्रेट के अंदर competition अगर हो तो ट्रेट के अंदर ऐसा competition को फ्रेयर practice की जाए ठीक है तो यह चीज़ इसको ensure करती है commission ठीक है तो यह आपको यहाँ पर याद रखना ठीक है पब्लिक पब्लिक awareness और ट्रेनिंग दी चाहे competition रहे ठीक है और opinion को लिए जाए यह सारी चीज़े जो है इसके इंदर हम deal करते हैं ठीक है 2002 के तहता आया है यह तो हमने देख लिए इसको बार पर इसके बाद नीटी आयो आई यह पर यहाँ पर पॉलिसी बना जाती थी और नीचे इंप्लिमेंट की जाती थी लेकिन नीचे क्या समझते हैं पहले वह देखेंगे उसके तोर पे हम उपर फिर पॉलिसी बनाएंगे ठीक है यह बहुत अच्छी पात है नीटी आयो के सबसे पूछा जाएं ठीक है काफी लोग पढ़ लेते नीटी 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 आयोगा इसका फुल फॉर्म में एक बार देख लिए नेश्टाल इस्टूइशन आफ ट्रांस्फॉर्मिंग इंडिया ठीक है यहाँ पर कॉपरेटिव फेडरिजम देखने को काफी य पर ऑट कि रहते हैं ठीक है हिक्श्ण क्या मैं वह लिए सबसे ज्यादा बात बाक्रदोट से युट अब कर रहाएं अब dogs कह सब्ड़ियंग सब्बसक कर रहेY कर रहे हैं के को बढ़ावा दे रहे हैं आप इसके बीच हमारा कॉंपेटिशन भी बढ़ रहा है और हम आपना जो सिस्टेनबल डेप्लमेंट गोल है उसको भी हम लेके चल रहा है ठीक है तो यह बॉटम अप अप्रोच यह भी आपको या रखने सारी चीज़ों है बहुत अच्छे तरीक अच्छी आपको यहां पर रखने प्राइम मिश्टर जो है पॉइंट किया जाते हैं प्राइम मिश्टर के द्वारे यह आपको यहां रखने हैं फुल मेंबर रहते हैं इसके अंदर बहुत सारी लोग ठीक है एक्स ओफिसे चेंजर और टाइम जो है इसमें नोमिनेट होत इसका बहुत सब्सक्राइब ने देख लिए तो यह आपने यहां पर रखने है आपने देखा हुआ कभी कफी जाता है ठीक है बेंकिंग के अंदर बेंकिंग सेक्टर के अंदर को बैंक दो जो है रिकवरी निकर बाते अपने पैसों की वापस नहीं ले पाते हैं इसलिए बनाया गया है ठीक है जहां पर भी ट्रिबिनल वर्ड यूज हो रहा है मतला हमको समझ जाए कैसी बोडी है क्वासी जूडिशल बोडी है ठीक है यहां से इस तरह किसे आप कौन सब पढ़ती चलेंगे चीज़ों को देखती चलेंगे कंटिनेश्ली आपकी पढ़ाय अगर चालू रहेगी तो आपकी माइंड में क्या हो जाएक है एक तरीकी का मैथमेटिक से आपके अंदर क्या हो जाएक माइंड में एक मैप बनना स्टार्ट हो जाएगा कि आपको ट्रिबिनल दिया मतलब क्वासी जूडिशल बोडी है ठी यह चीज़ भी आपको यहाँ पर याद अखना ठीक है इसे कुछ पावर से फंक्षन देख लेते हैं अलग अलग से पावर से ऐसा कुछ खास इंपॉर्टन नहीं है पर एक बार रडीट कर सकते हैं देख सकते हैं ठीक है जैसे कि एसे इनफॉर्मेशन सेकुरिटी कहीं पी सब्सक्राइब को नहीं देखता है इस सब चीज़ों से अलग रहता है तो यहाँ पर याद रखना है ठीक है कुछ और की फैक्स हम देख लेते हैं थे छोड़ी इन्फॉर्मेशन आपर डिटी प्रिसाइब प्रिसाइडिट ओवर बाइद प्रिसाइडिंग उपसर हूज चीज़ बनने के क्वालिफाइड होना चाहिए आपको जार रखना है ठीक है डिस्टी जार विट टैन्यर और फाइब यह और एज एज 62 तो यह आपको याद रखना है जो भी सबसे पहले अचीव हो जाए ठीक है तो यह चीज इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर याद र देखेगी तो यह सारी सिज़ हमने डिसकेस करेंगे तो किसा रख आज का रखना करेंगें तो किसा रहाज का लेक्षर आपको लोगों तक इसको शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और फटा फर इसको हर जेकर फैला दीजिए शेयर कर दीजिए तो आज का लेक्टर यहीं तक है थैंक्यू थैंक्यू बेरी मच्छ फोटल डिस्कुर्ट